श्री राधे राधे। भक्तों, भगवान के भक्तों की भी अद्भुत लीला होती है। ये जो भक्त भगवान से सदा मिले रहते हैं और उनके पार्षद होते हैं, तो पार्षद की भी लीला होती है भगवान की जैसी। आप ऐसे समझिए कि जैसे वो कई जगह तो सबके बीच में बैठे हों और किसी जगह मरने की भी लीला कर दें, और जगह के लोग कहेंगे अरे वो तो हमारे सामने बैठे थे, जो कभी आप इसको मानोगे कि मरे हो। वो देह छोड़ना लीला के अतिरिक्त और कुछ नहीं हो सकता। और बाबा कुछ ऐसा ही करने वाले थे, जिनके सामने दृश्य होता था वो तो दुखी और दूसरे लोग हंसते थे। महाराज जिन बीमारों के लिए डॉक्टर बुलाया था बाबा ने, उन सबको अपनी लीला से स्वस्थ कर दिया कैंची में। और उसके बाद तो बाबा यात्रा करने के लिए चल पड़े कैंची से आगरा और वृंदावन के लिए। जिनको दर्शन देना था उनके पास जाना था किसी न किसी बहाने से। चलते समय एक अम्मा की राम नाम की कापी लिया, वो भक्त माता जो थी उसकी कापी में बाबा ने अपने हाथ से राम नाम लिखा और फिर उसको वो डायरी जिसमें लिखती थी वो दे करके बोले, अम्मा अब ये कापी तेरी है, तू ही इसमें आगे लिखेगी। ऐसे जैसे लोगों से विदाई ले रहे हों। और बाबा का यह संपूर्ण कार्य उद्देश्यपूर्ण और प्रतीकात्मक था। ग्यारह सितंबर के दिन अपनी जीवन यात्रा समाप्त दर्शाई थी। ऐसी लीला की थी महाराज की बुद्धिगम्य ही नहीं है। भक्तों, जाने के पहले ही बाबा ने एक अम्मा जो बहुत भक्ता थी, जिसने बाबा की बहुत सेवा की थी, उससे कहा कि तेरी जैसी सेवा कोई कर नहीं सकता है, और जब मैं जाऊंगा तो तेरे आगे तो रोता हुआ और दुनिया को हंसाता हुआ, तू इसी तरह से और भी लोगों को देखेगी कि कई तो रोएंगे और कई हंसेंगे। माँ से विदा लेकर के वहाँ लोगों को प्रसाद को बांट करके बाबा बोले, आज हम सेंट्रल जेल से रिहा हो रहे हैं, और फिर हंसने लगे। और महाराज चले हैं वहाँ से kainchidham से आगरा के लिए गाड़ी में बैठ कर गए।
और आगरा पहुंच करके अलग अलग भक्तों को अलग अलग सेवा कार्य दे दिया और कुछ को तो अपने साथ में भी ले लिया। और महाराज अभी तक उनको कुछ भी बीमारी नहीं थी, कोई रोग नहीं था, कुछ नहीं था। और वृंदावन आकर के बोले मुझे रामकृष्ण मिशन अस्पताल में ले चलो। बस वहाँ पहुँचे और वहाँ पहुँचने के बाद अचेत अवस्था में दिखलाई पड़े तो उनके नाक में ऑक्सीजन की नली लगाई गई और रक्तचाप के यंत्र द्वारा रक्तचाप लेने का विधान किया जा रहा था। बाबा ने एक उंगली से नाक पर लगी नली को हटा दिया और रक्तचाप के यंत्र को हटाते हुए मंद स्वर में बोले, ये सब बेकार है। इसके तुरंत बाद ही तीन बार धीरे धीरे जगदीश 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 ऐसा बोले और फिर महाराज शांत। और फिर उनको रामकृष्ण मिशन अस्पताल से आश्रम लाया गया। और बाबा के ऊपर सभी को ऐसा लगता था कि तो लीलाधारी हैं, पता नहीं क्या करें किस समय। लोगों को ऐसा विश्वास ही नहीं था क्योंकि बीमार तो थे ही नहीं। और उधर आकाशवाणी द्वारा ये घोषणा हो गई कि बाबा का शरीर छूट गया। तो बस इतना ही बताया गया था। तो उससे भक्त लोग भागे वृंदावन के लिए। और वृंदावन में बहुत भीड़ हो गई आश्रम में और बाबा की लीला थी, वास्तव में लोग रोने लग गए। आगे आपको रहस्य समझ में आएगा भक्तों, आप दुखी मत होना, वास्तव में लीला थी बाबा की। ऐसा लगता था कि बाबा ने पागल बाबा के अंदर प्रकट होकर आदेश कुछ किया और पागल बाबा भागे हुए आए और बोले बाबा की समाधि नहीं बनेगी, बाबा के शरीर का दाह कर्म होगा। और महाराज बाबा के शरीर को पहले कार के ऊपर सजा सजा करके पूरे वृंदावन में घुमाया गया था और हर जगह पुष्पवृष्टि होती थी। विमान रोक रोक करके सब लोग आरती करते थे, पुष्पवृष्टि करते थे, मंदिर का प्रसाद, प्रसादी माला मंदिर खिलाते थे। और जब पागल बाबा के आदेश के अनुसार बाबा की चिता प्रज्वलित की गई आश्रम के अंदर। तो एक जगमोहन शर्मा थे भक्त, उन्होंने बताया और लोगों को दिखाया भी कि उस चिता की ज्वाला के ऊपर राम लक्ष्मण के बीच बाबा का दर्शन हो रहा था। बिल्कुल ज्वाला के ठीक ऊपर राम लक्ष्मण का दर्शन हो रहा था। जगमोहन जी को और भी कुछ लोगों को दिखाने का प्रयास किया और राम लक्ष्मण के बीच में बाबा का दर्शन हो रहा था। और उस समय उस चिता की परिक्रमा हनुमान जी कर रहे थे। श्री वृंदावन धाम में ये लीला बाबा ने की थी, अपनी अंतिम लीला। और यहाँ तक कि चिताग्नि के शांत हो जाने पर बाबा के अस्थि पुष्प एवं भस्म भक्तों ने अनेक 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 कलशों में एकत्रित किया और हरिद्वार, प्रयाग आदि विभिन्न तीर्थों में ले जा करके वहाँ तीर्थों में, पवित्र नदियों में विधिवत प्रवाहित किए थे। और बाबा के आश्रमों में भी भेजे गए थे कलश। बाबा ने पहले एक बहुत बड़ा अधिकारी था केहर सिंह, उसको कह दिया था, मेरी अस्थि बीनेगा तू। ऐसे बाबा हंसी हंसी में सबको एक एक बात बोल दिया करते थे। न जाने कितने विदेशी लोग अचानक हवाई जहाज से उस समय एकत्र आकर के दिल्ली और दिल्ली से वृंदावन आ गए थे। बहुत भीड़ हुई थी। और अंतिम यात्रा के पूर्व महाराज जी की वार्ताएं बोध कराती हैं कि मृत्यु को प्राप्त नहीं होंगे, अमरकंटक और नर्मदा के किनारे रहेंगे, ऐसा बोले थे। और ये लीला बड़ी रहस्यमय थी भक्तों। आठ सितंबर तिहत्तर को लीला प्रारंभ हुई थी और वृंदावन में अस्पताल में भी चले गए, फिर सब वहाँ से हटा दिया, ऑक्सीजन के नली आज बोले सब बेकार, और आश्रम में वो लीला आखिरी भी हो गई उनकी, दाह कर्म भी हो गया, ज्वाला में राम लक्ष्मण का दर्शन भी हो गया, बाबा का भी दर्शन हो गया, और हनुमान जी परिक्रमा करते दिखलाई पड़ गए, मैंने बताया आपको। इसके बाद नीम करोली बाबा के निधन की घटना को योगीराज देवराहा बाबा को सुनाया गया।
तो देवराहा बाबा हंसने लगे, बोले बिल्कुल अवास्तविक है, ये वास्तविक बात नहीं है, ये सत्य नहीं है। तो लोगों ने कहा बाबा ऐसा आप क्यों करें? देवराहा बाबा से पूछा। बोले ऐसा खिलवाड़ वे अनेक बार कर चुके हैं, वे जा कहाँ सकते हैं, वे जीवित हैं और सदा जीवित रहेंगे। ऐसा देवराहा बाबा ने कहा neemkarolibaba के लिए। भक्तों, एक भगवान सिंह बाबा के भक्त थे, वो बचपन से अनाथ था वो भक्त। बाबा ने उसको अपनी सेवा में ले करके उस पर अनेक उपकार किए थे। उसका यज्ञोपवीत संस्कार भी उन्होंने ही अपने कर कमलों से किया था और उसे वृंदावन हनुमान मंदिर का पुजारी बना दिया था। भक्तों, जिसको ठाकुर जी अपनी सेवा में लेना चाहते हैं वही तो सेवा करेगा। ज़्यादा पढ़ा लिखा होने की बात नहीं होती, भगवान को तो उसके भक्ति प्रेम से मतलब होता है। अनपढ़ था, मैं पहले आपको सुना चुका हूँ, लेकिन बाबा ने केवल उस अनपढ़ को स्पर्श करके गीता का पाठ करवा दिया था और लोग सुन के आश्चर्य में पड़े थे। बाद में संकट मोचन हनुमान मंदिर लखनऊ का पुजारी बनाया था। तो एकाएक बाबा के महाप्रयाण की सूचना पा करके उसे अपने बीते दिनों की याद आने लगी और फिर वो अपने को अनाथ समझने लगा और बड़ा दुखी हो गया। गुरु पिता माता सब उसके तो बाबा ही थे। जब से बाबा का अस्थि कलश वहां पहुंचाया गया, वो भी अपना जीवन समाप्त करने को सोचने लगा। वो पुजारी लखनऊ में, उसने मन ही मन इसके लिए योजना भी तैयार कर ली और अगले दिन हनुमान सेतु से गोमती में गिर करके अपने प्राणों का अंत करने का निश्चय भी कर लिया। और अंतर्यामी बाबा का करुणामय स्वभाव ये नहीं देख सकता था। अब वो तो यही देख रहा है, अस्थि कलश वृंदावन से आया है और लखनऊ में मंदिर में पहुंच गया है। तो उसको तो पूर्ण विश्वास यही था कि बाबा तो गए। और अंतर्यामी बाबा का करुणामय स्वभाव अपने भक्त पुजारी के लिए नहीं देख सकता था। वे भगवान सिंह के संकल्प की दृढ़ता को भी देख रहे थे कि वो अभी कूदेगा पुल से और जमुना जी में, गोमती जी में पुल कर, पुल पर से कूद करके शरीर समाप्त कर देगा, पक्का निश्चय कर लिया है।
बस इसके बाद बाबा की लीला शुरू होती भक्तों। दूसरे दिन प्रातःकाल जब वो हनुमान जी की अर्चना से निवृत्त हुआ तो लंबे बदन और गेरुए वस्त्र धारण किए हुए एक साधु मंदिर में प्रवेश किया लखनऊ में। उन्होंने भगवान सिंह को बाबा की दी हुई माला की ओर संकेत करते हुए पूछा, ये माला तुम्हें कहाँ से मिली? उसने बाबा नीब करोड़ी का नाम बताया। फिर अपने अस्थि कलश को इंगित करते हुए उन्होंने पूछा कि इसमें क्या है? भगवान सिंह ये बताने पर कि इसमें बाबा की अस्थियां हैं, तो तुरंत बोल उठे, झूठ, बिल्कुल झूठ। अरे हम बाबा नीब करोड़ी को अच्छी तरह जानते हैं, हम सीधे अमरकंटक से आ रहे हैं, हमें बाबा वहां टाट लपेटे हुए दिखाई दिए। हमने उनसे पूछा, महाराज आपने अपना कंबल कहाँ छोड़ दिया? तो बोले, हम उसे कैंची में छोड़ आए हैं, अब हम एकांत में भजन करना चाहते हैं। वहाँ बहुत भीड़ भाड़ थी, इसलिए हम यहाँ आ गए और अब कंबल भी नहीं, टाट लपेटे। तो भगवान सिंह महाराज जी को अलौकिक शक्ति संपन्न मानता था वो पुजारी, पर वो ये नहीं समझ सकता था कि अस्थि कलश सामने रखा है और फिर भी जीवित हो सकते हैं वो। तो साधु की आंखों देखी बातें सुनकर उसका संकल्प कुछ डगमगाया। वो साधु फिर महाराज जी के लहजे में बोला, अरे हम नहाना चाहते हैं, हमारे लिए साबुन और पानी रख दो। अब भक्तों, भगवान सिंह जो पुजारी जी थे वो देख रहे हैं कि ये साधु तो बिल्कुल neemkarolibaba की तरह बोल रहा है, और तुरंत ही आज्ञा का पालन किया, साबुन की टिक्की खरीद करके बाजार से लाया और पानी रख दिया पुजारी जी ने सामने। और साधु ने उससे नहलाने के लिए कहा, नहलाओ मुझको। और ज्यों वो उन्हें साबुन लगाने के लिए उद्यत हुए पुजारी जी, उन्होंने मना कर दिया और बोले, साधु साबुन नहीं लगाते हैं। उस साधु की उल्टी सीधी बातें उसे महाराज जी की बिल्कुल याद दिला रही थी कि बाबा तो ऐसे बोलते थे जैसे ये बोल रहे हैं। बोला, आपके कहने से ही मैं साबुन खरीद कर लाया, अब मैं इसे अवश्य लगाऊंगा। जब भगवान सिंह उन्हें नहला रहे थे तो उसने देखा कि वो साधु वही सब बच्चों की सी हरकतें कर रहा था जिसका अनुभव महाराज जी के नहलाने में हुआ करता था।
अब वो पुजारी जी तो बाबा की सेवा में बहुत दिन रहे, वृंदावन में रहे, फिर लखनऊ में रहे, तो वो तो बाबा को अच्छी तरह से देखते थे, उनका स्वभाव देखते थे। अब वो देख रहे हैं बिल्कुल वही स्वभाव उस साधु का है जो नहलाने के लिए बोल रहा है कि जल डालो नहलाओ। तो महाराज बाबा से मेल खाती इन सब बातों से वो चकित ही नहीं, भ्रमित सा हो गया पुजारी। और साधु को भोजन कराकर विदा करते समय भगवान सिंह ने पूछा, आप आप कहाँ ठहरे हैं? आपका दर्शन कब हो सकते हैं? साधु ने उत्तर दिया, हम पास में अमीनाबाद के हनुमान मंदिर में पड़े रहते हैं। वहाँ का पुजारी हमारी बड़ी सेवा करता है, तुम कभी भी फुर्सत में आकर मिल सकते हो। और महाराज उसी दिन दोपहर बाद मंदिर बंद करके भगवान सिंह अपनी शंका समाधान हेतु उस साधु से फिर मिलने अमीनाबाद के हनुमान मंदिर पहुंच गए। पुजारी के मन में वही उधेड़ बुन चल रही थी, तो बिल्कुल बाबा जैसा बोल रहा है, नीब करोली बाबा जैसा ही बोल रहा है साधु। और उसे वो साधु मंदिर में कहीं भी नहीं दिखाई दिया। अमीनाबाद हनुमान मंदिर वो पहुंच गए जहाँ बताए थे वो, लेकिन वो साधु कहीं नहीं था। उसने वहां के पुजारी से उस साधु का हुलिया बताते हुए पूछा कि वे कहाँ हैं? पुजारी ने कहा कि ऐसा कोई साधु वहां नहीं रहता। तो उसके ये कहने पर कि वो साधु बता रहा था कि आप उसकी बहुत सेवा करते हैं, पुजारी ने उत्तर दिया, ये सब झूठ है। भगवान सिंह की आंखें खुल गईं। उसे विश्वास हो गया कि इस साधु के रूप में बाबा नीब करोरी प्रकट हुए थे, जो पुजारी के गोमती में कूदने के संकल्प को खत्म करने के लिए उसके पास आए थे। इस तरह से पुजारी को दर्शन दे दिया महाराज बाबा ने, अपना रूप बदल के, वेश बदल के, साधु बन के। और ऐसी अनेक घटनाएं बाबा ने की। एक घटना मैं बता रहा हूँ कैंची आश्रम की, नैनीताल की। एक भक्त से एक दिन किसी वार्ता के सिलसिले में महाराज जी ने कहा था कि हम तेरे लिए पशुपतिनाथ से एक रुद्राक्ष माला, नर्मदा से एक शिवलिंग और दक्षिणावर्त शंख ला कर देंगे। बाबा के कथन मात्र से वे अपने को कृतार्थ समझ रहे थे। उन्होंने कभी भी इन वस्तुओं की याद नहीं दिलाई।
और 11 सितंबर 1973 को बाबा ने अपना शरीर शांत कर दिया था श्री वृंदावन धाम में। अब उनसे इन वस्तुओं की प्राप्ति की कोई संभावना हो ही नहीं सकती थी। और एक दिन अकस्मात एक युवा साधु इन वस्तुओं को ला करके महाराज दे गया उस भक्त को जिसको बाबा ने कहा था कैंची आश्रम में। साधु ने ये सारी वस्तुएं ला के दे दिया और जबकि उस व्यक्ति ने कभी किसी से इस वार्ता को किया नहीं, और उसने यही कहा ये वस्तुएं आपके लिए भिजवाई गई हैं। तो उसकी यही धारणा थी कि महाराज जी ही अर्थात neemkarolibaba ही उस साधु के रूप में अपना वादा निभाने के लिए आए थे। और ये घटना बाबा के निधन के बाद भी बाबा के अस्तित्व को पुष्ट करती है। ऐसी लीलाएं बाबा बाद में किए कि लोगों को विश्वास ही नहीं हुआ कि बाबा ने शरीर छोड़ा। एक घटना मैं आपको सुना रहा हूँ श्री ब्रजकिशोर टंडन भक्त की, जिनकी हल्द्वानी में कपड़े और मिठाई की दुकानें हैं। सन 1973 में एक दिन कैंची में बाबा के दरबार में बैठे थे। बाबा बिना किसी प्रसंग के ही स्वतः बोल पड़े, तू अपने लड़के का विवाह कर दे। अब वो टंडन जी जिनकी बात मैं कर रहा हूँ, उन्होंने उत्तर दिया, यदि आप इस विवाह में आने का वायदा करें तो मैं तैयार हूँ। बाबा ने मुस्कुराते हुए मौन स्वीकृति दे दी। और महाराज इसी वर्ष सितंबर में बाबा ने अपना शरीर त्याग दिया। इस कारण उनकी मौन स्वीकृति का अब कोई महत्व नहीं समझा गया, क्योंकि टंडन जी ने सोचा, जो हल्द्वानी वाले थे दुकानदार, कपड़ा और मिठाई की उनकी दुकान है, उन्होंने सोचा अब तो वादा तो बेकार ही गया बाबा का, क्योंकि बाबा तो अब हैं नहीं, जा चुके हैं। और महाराज 2-3 वर्ष बाद टंडन जी ने अपनी सुविधा से अपने लड़के का विवाह किया। और लड़की वालों के घर जब बारात का स्वागत हुआ तो लड़के को पांडाल के मध्य में एक सुंदर सोफे पर बिठाया गया। उसके साथ उस सोफे में उसका मित्र भी बैठा था, इधर उधर, और पीछे बच्चे और महिलाएं भी उपस्थित थी। इतने में ही कहीं से आ करके कंबल ओढ़े एक बूढ़ा उस लड़के के मित्र की बगल में आकर बैठ गया।
अब बाबा के शरीर के बाद की बात है भक्तों, एक तीन साल बाद की बात है। तो इन लोगों के साथ उस बूढ़े की उपस्थिति सबको खल रही थी कि इस नए नए लड़कों के बीच में बूढ़ा साधु कहाँ से कंबल ओढ़े आ गया। पर उस साधु से कुछ कह सकने का साहस किसी को नहीं था। लड़की वाले सोच रहे थे कि ये कोई लड़के के घर के वयोवृद्ध व्यक्ति है जो कंबल ओढ़े आके बैठ गया बूढ़ा सा। और लड़के वालों का भी मिलता जुलता अनुमान था कि इनके घर का होगा है, ये वृद्ध लड़की वालों से संबंधित होगा। जब लड़के और उसके इधर उधर उपस्थित बच्चे और महिलाओं की फोटो ली जा रही थी तो वृद्ध उठा और धीरे धीरे टंडन जी की ओर आया। वहाँ उस समय उपस्थित टंडन जी के मित्र और महाराज जी के परम भक्त जीवन चंद्र जी ने उनको सुझाया कि इस शुभ अवसर पर इस वृद्ध को कुछ रुपए देने चाहिए। तो उनके ऐसा कहने पर टंडन जी ने एक पाँच रुपए का नोट उस कंबल ओढ़े हुए वृद्ध की ओर बढ़ाया। और वृद्ध ने उसे स्वीकार नहीं किया और बोला, इसे उस भिखारी को जो पास में दूसरा कोई खड़ा था उसको दे दो। तो इन दोनों का ध्यान उस भिखारी की ओर गया जिसको पाँच रुपए देने के लिए बोला था। इतने में ही वो वृद्ध वहां से बाहर निकला और महाराज जैसे भगवान भी ऐसी लीला करते हैं जैसी लीला मैं आपको सुना रहा हूँ। तो ऐसे उस दरवाजे से निकलते ही तुरंत इन सब लोगों को, टंडन जी को और उनके साथियों को ये आभास हुआ कि अरे वो तो नीब करोली बाबा थे जो पाँच रुपए दूसरे को, भिखारी को देने के लिए बोल के चल दिए। वो नीब करोली बाबा थे और दूसरा कोई नहीं था, वो अपना वायदा पूरा करने के लिए आए थे। और महाराज सब लोग निकल निकल के बाहर देखने लगे, पर वो तो बहुत खोज की गई उस समय, वो तो अंतर्धान हो चुके। दरवाजे से निकलते ही बाबा अंतर्धान हो गए। और फिर सबको पक्का विश्वास हो गया कि कंबल ओढ़े जो व्यक्ति आया था वृद्ध, वो नीब करोली बाबा थे और अपनी उपस्थिति का प्रमाण दे दिया और अपने वायदे की पुष्टि करके ये दिखा दिया कि मैं हूँ, मैं कहीं नहीं गया हूँ। और बाद में जब फोटो, जो फोटो ली गई थी ना, वहाँ फोटो खींची जा रही थी, शादी का मौका था, तो ऐसी माया रची महाराज कि फोटो में कंबल जो ओढ़े हुए थे उसका पूरा आधा भाग उस सोफे पर टंगा हुआ दिखाई दिया। मतलब वो फोटो में बैठे हुए नहीं मिले, ऊपर फोटो टंगी हुई दिखलाई पड़ी नीम करोली बाबा की, जबकि वहाँ फोटो थी नहीं नीम करोली बाबा की उस जगह पर। इस तरह से लीला करके बाबा ने जो अपने दिए हुए वचन को पुष्ट करके दिखा दिया कि मैं आ गया शादी में, तेरे बेटे की शादी में। मैं इन बातों के द्वारा आपको बताना चाहता हूँ कि वो लीला थी बाबा की शरीर छोड़ने की। चैत्र 1980 की नवरात्रियों के बाद श्री माँ के साथ अनेक भक्त हल्द्वानी से नीब करोड़ी गांव पहुंचे। भक्तों, श्री माँ के विषय में मैं आपको बाद में बताऊंगा। अब आप इतना समझिए कि वो सिद्धि माँ कही जाती थी, बाद में चरित्र बताऊंगा मैं। तो माँ के आदेश से वहाँ दूसरे दिन 12 बजे हनुमत जयंती पर हनुमान जी को विधिवत चोला चढ़ाने का कार्यक्रम निश्चित किया गया था। और ये कार्य श्री विनोद चंद्र जोशी, मैनेजर कैंची आश्रम और पंडित किशोरी रमन जी वृंदावन के प्रख्यात कथावाचक को सौंपा गया। दूसरे दिन प्रातः काल से ही मंदिर की सफाई और सजावट का कार्य चल रहा था। पंडित जी 12 बजे के कुछ ही समय पूर्व मंदिर में पधारे और कार्यकर्ताओं को बताना भूल गए थे कि पूजा के लिए किन किन वस्तुओं की आवश्यकता होगी। इस कारण वहाँ सभी आवश्यक सामग्रियों का अभाव था। तो पंडित जी अपनी भूल पर दुखी थे, परंतु अब कोई उपचार नहीं था। इतना समय नहीं था कि सब संग्रह हो सके वस्तुओं का। तो उस गांव की दुकानों में भी उपलब्ध नहीं थी वो चीज़ें, और बाहर आदमी भेज करके मंगवाना संभव नहीं था। अतः सामग्री के अभाव में मंत्रोच्चार द्वारा मानसिक पूजा कराने का विचार किया गया, क्योंकि वस्तुएं थी ही नहीं तो मानसिक पूजा ही की जाएगी। अब विनोद जी ने हनुमान जी के सम्मुख पूजा हेतु आसन ग्रहण किया और मंदिर के द्वार के बाहर बैठकर पंडित जी पूजा प्रारंभ कराने जा रहे थे। सभी दर्शनार्थी मंदिर के आगे बैठे थे और रवि प्रकाश पांडे जी थे, तो उनके सामने मंदिर के द्वार पर ही जो बैठे थे वो, इतने में एक भारी शरीर और गंभीर स्वभाव की ग्रामीण बुढ़िया एक गठरी साथ में लिए सब दर्शनार्थियों के मध्य से होकर के आगे चली आई।
और पंडित जी के पास जाके बैठ गई। बिना किसी से कुछ बोले अपनी गठरी में से एक एक करके पूजा की सारी सामग्री, श्रीफल, लाल वस्त्र, कलावा, कच्चा दूध आदि निकाल कर सब देने लगी। सब लोग मुग्ध हो गए कि हमने तो किसी को खबर भेजा नहीं और सारा सामान लेकर के माई आ गई इस वृद्ध माता। समझ में नहीं आ रहा है कि ये बुढ़िया है कौन और बिना बताए सारा सामान लेकर के आई, कहाँ से ले आई। और इस पिछड़े भूभाग में कर्मकांड की इतनी जानकारी इसको कहाँ से हो गई, यहाँ तो कोई जानता नहीं ये सब ज्ञान किसको होता है गांव में। और यहाँ पहाड़ में तो कर्मकांड की पूजा कराने वाले भी ऐसे नहीं हैं। बिन बुलाए आई है और सारी सामग्री निकाल रही है। और विधिवत पूजन के बाद आरती हुई, हनुमान चालीसा के पाठ का क्रम चलता रहा। बुढ़िया अपनी गठरी खाली कर चुकी थी, वो उठ करके बाहर आई। हल्द्वानी से माँ के साथ आई थी। कुछ महिलाओं ने उनसे भंडारे में प्रसाद पाने का आग्रह किया। उसने बताया कि वो प्रसाद साथ में लाई है और उसने वहाँ उपस्थित सभी महिलाओं को पूरी सब्जी का प्रसाद अपनी गठरी से निकाल कर दिया। उसने ये भी बताया कि वो सात कोस दूर से आ रही है। एकाएक उस भीड़ में वो किधर गायब हो गई कोई जान नहीं पाया। महाराज, नीब करोली गांव के लोगों का कहना है कि वो बुढ़िया कहीं बाहर से आई थी, चारों ओर दूर दूर से के गांव में कभी नहीं देखी गई। तब भक्तों ने कहा वो बुढ़िया कोई नहीं, नीब करोली बाबा ही थे। ऐसे महाराज बाबा ने निधन की लीला के बाद भी अनेक अनेक लोगों को दर्शन दिया। आगे मैं आपको फिर बताऊंगा। आज बाबा को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।